नमस्कार, आदाब NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं जो आज नतीजे आए हैं उपचुनावों के, और इसी विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश जी। हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत आपका। तो आज का जो जन, जनादेश आया है, जो ख़ास तौर साफ तौर से नज़र आ रहा है कि बीजेपी के ख़िलाफ़ जा रहा है, उसके क्या मायने आपको लग रहे हैं 2019 के लिए और भारतीय राजनीति के लिए?
देखिए, 2014 के चुनाव के बाद से आ, कई ऐसे चुनाव हुए जिसमें बीजेपी को बहुत अच्छी बढ़त मिली। उनको खासकर उत्तर प्रदेश का जो चुनाव था विधानसभा का, वो बहुत उनके लिए महत्वपूर्ण चुनाव था। फिर बाद में उन्होंने त्रिपुरा भी जीता। तो दो विधानसभा चुनाव ये जो जीते, उससे पंजाब की जो उनकी हार थी, हालांकि पंजाब में वो, वो बड़े प्लेयर नहीं थे, अकाली दल उनका मेजर प्लेयर था, घटक था अलायंस में, और बिहार में जो उनकी हार हुई वो दो बहुत महत्वपूर्ण हार थी। लेकिन उन्होंने उत्तर प्रदेश जीतकर और त्रिपुरा जीतकर फिर से अपना एक सिक्का जमा लिया था। लेकिन बाई इलेक्शंस में वो कई जगह और हारे थे। आप देखें, गोरखपुर का चुनाव बहुत बुरी तरह हारा था। फिर फूलपुर का चुनाव, एक मुख्यमंत्री की सीट थी और एक उप मुख्यमंत्री की सीट थी, तो उनके हारने का सिलसिला तो पहले ही शुरू हो गया। लेकिन इस ये जो बाई इलेक्शंस थे, बहुत महत्वपूर्ण इस मामले में माना जाएगा कि ये 2019 का एक तरह से दस्तक है। और ये माना जा रहा था कि वो गफलत में चुनाव हार गया, हार गई बीजेपी गोरखपुर और फूलपुर। इस बार वो पूरी तैयारी के साथ है। और तैयारी कैसी कि भारत के प्रधानमंत्री, बहुत बड़ा पद है इस देश का, एक बहुत बड़ी गरिमा का पद है, लेकिन कैराना कैसे जीता जाए इसके लिए उन्होंने सब कुछ किया। यहाँ तक कि वो बिल्कुल बगल बगल में बागपत है, वहाँ जाकर उन्होंने भाषण भी दे दिया। उन्होंने एक बड़ा हाईवे जो था, जिसका सिर्फ 9-10 किलोमीटर हिस्सा अभी कंप्लीट पूरी तरह हुआ है, उसका रोड शो करके उद्घाटन भी कर दिया, ठीक उसके एन पहले, एक दिन पहले। तो इतना सारा किया गया, सारे उनके बड़े नेता कैराना में उतर गए, जबकि कैराना में जो Opposition की कैंडिडेट थी, ज्वाइंट Opposition की, उनकी कैंपेनिंग, उनका जो कैंपेनिंग की का नेतृत्व सिर्फ जयंत चौधरी कर रहे थे। न तो वहाँ मायावती गई और न तो अखिलेश यादव गए। मैं समझता हूँ कि ये अच्छी बात नहीं है कि नहीं गए, लेकिन आई I mean mean, मेरा ये कहना है कि बहुत उतनी शिद्दत के साथ शायद Opposition चुनाव नहीं लड़ रहा था जितना उसे लड़ना चाहिए था बीजेपी जैसी बड़ी ताकत के सामने। लेकिन फिर भी वो बुरी तरह चुनाव हार गए। ईवीएम में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई, बहुत सारी ईवीएम, बल्कि माना जा रहा है कि अनप्रेसिडेंटेड था इतनी बड़ी संख्या में ईवीएम का खराब होना, वो भी रोज़े के समय जब बहुत सारे एक समाज, एक समुदाय विशेष के लोग रोज़ा हैं और वो मशीनों के ख़राब होने के बाद बहुत कम संख्या में बाद में आए शाम को। मेरा ये मानना है कि ये सारी चीज़ें अगर ना होती तो कैराना की जो महत्वपूर्ण सीट है उसमें मार्जिन जो है शायद और ज़्यादा होता। तो अगर मैं कंक्लूड करूँ आपके सवाल का जवाब, तो मैं ये मानूंगा कि बीजेपी की ये बहुत ही आ, ऐसी हार है जो 2019 के लिए क्लियर संकेत देती है कि अगर Opposition इस देश का अगर यूनाइट होकर यूनाइट होकर चुनाव लड़े तो बीजेपी को बहुत आसानी से वो हरा सकता है, नंबर एक। नंबर दो, जहाँ पे एक उदाहरण मैं दूँ आपको, पालघर, जहाँ की बीजेपी चुनाव जीती है, वो चुनाव बहुत कम मार्जिन से जीती है, लोकसभा के हिसाब से वो कम मार्जिन मानी जाएगी। और वहाँ क्यों जीती है? कैराना में जिन कारणों से वो हारी है और पालघर में जिन कारणों से वो जीती है, दोनों के कारण एक ही संदेश देते हैं। वो संदेश क्या है? Opposition unity. Palghar में कई Opposition पार्टी चुनाव लड़ रही थी और उसमें आ, जैसे शिवसेना, ऐसा एक Congress पार्टी है, शिवसेना है, बहुजन अगाड़ी है, सीपीआईएम है, बहुत सारे दल थे और वहाँ पर कई ऐसे दल थे जिन्होंने काफ़ी ठीक ठाक वोट पाए हैं, खासकर बहुजन अगाड़ी तो उसने काफ़ी वोट पाया है। लेकिन अगर सब मिलकर लड़े होते, या मैं समझता हूँ सिर्फ दो दल भी अगर मिल जाते, तीन दल, तो बहुत आसानी से वो सीट बीजेपी बुरी तरह हार जाती। तो ये संदेश है कि 2019 के चुनाव में एक एजेंडा बना करके, एक ठोस कार्यक्रम बनाकर Opposition को चुनाव अगर वो लड़ता है सेकुलर डेमोक्रेसी को बचाने के लिए, तो भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी जो कही जाती है कि वो बेमिसाल है, वो चुनाव जीतने के मामले में अपराजेय है, वो बिल्कुल ध्वस्त हो सकती है चुनाव में, ये ये इलेक्शन बता रहा है।
आपने विपक्ष की एकता की बात की, तो इन चुनावों के नतीजों से जो चीज़ सामने आ, जो एक संदेश है वो एकदम स्पष्ट है कि विपक्ष अगर एकजुट रहेगा तो बीजेपी को हराना कोई ऐसी नामुमकिन चीज़ नहीं है जो अभी तक बोली जा रही है। और लेकिन एक चीज़ ये है कि अभी तक जो आ रहा है सामने कि मोदी बनाम कौन, हाँ, लेकिन इन चुनाव नतीजों ने ये चीज़ भी साफ कर दी, क्योंकि मीडिया में लगातार यही चल रहा है कि मोदी बनाम कौन, लेकिन यहाँ पे मोदी बनाम कौन कौन की बात ही नहीं थी, यहाँ दरअसल विपक्ष एकजुट हो गया। तो वो जो एक एक व्यक्ति पर आकर केंद्रित हो रही थी हमारी भारत की राजनीति, आपको लग रहा है कि मीडिया को सोचना चाहिए दोबारा से कि क्या आप पूरे देश की राजनीति को रिड्यूस कर सकते हो एक एक पर्सनालिटी क्लैश में?
देखिए, मीडिया के जो कुछ खास नोशंस हैं, मीडिया में कुछ खास सोच है, आ, उस सोच का या उस नोशन का निर्माण जो है वो एक खास वेस्टेड इंटरेस्ट की तरफ से होता है। जैसे आ, मीडिया में आप सुनती होंगी और उसके चलते समाज में भी, मध्य वर्ग में खासकर सड़क चलते लोगों में, पार्क पर, पार्क में आप जाइए वॉक करने, वहाँ बात करते लोगों में आप सुनेंगी ये जो गठबंधन की राजनीति है ये बकवास है। सबसे पहले लोग कहते हैं अरे आप अलायंस नहीं चाहिए, गठबंधन नहीं चाहिए, मिडिल क्लासेस के लोग।
गाँव के लोग ऐसा नहीं कहते, मजदूर ऐसा नहीं कहता है, स्टूडेंट्स ऐसा नहीं कहते हैं, लेकिन मध्य वर्ग खाता पीता जरूर कहता है, क्योंकि वो अपने बेडरूम में हर शाम जो टेलीविज़न देखता है, बगैर कोई ज़्यादा चीज़ों को पढ़े, दुनिया को समझे, वो यही उसको वो सुनते आया है टेलीविज़न से कि गठबंधन सरकारें खराब होती हैं। क्यों? क्योंकि भारत के कारपोरेट को गठबंधन सरकार पसंद नहीं है। गठबंधन सरकारें जब कभी बनती हैं, कारपोरेट को बड़ी परेशानी होती है, क्योंकि उसको एक सरकार में एक बैलेंस भी रहता है कि अगर एक पार्टी कुछ गलत फैसले कराना चाहती है तो दूसरी पार्टी सवाल उठा देती है। लेकिन यहाँ तो single window system, single window system कहा जाता है कि सारे काम सहूलियत से हो जाएंगे, तो उसमें कारपोरेट का सबसे ज़्यादा काम सहूलियत से होता है, आम जनता का हो या ना हो। इस सरकार में आप देख लीजिए, सारे काम कारपोरेट के एकदम एक खिड़की पे हो जाते हैं, एक ही विंडो उसके लिए है, कोई फिक्र नहीं है। लेकिन आम जनता के काम, गन्ना किसानों का काम, यूथ का काम, स्टूडेंट्स का काम, दलित का काम, आदिवासी का काम, औरतों का काम, वो आप देखिए इस सरकार में कैसे हुआ है, रोजगार का काम। तो हमें लगता है कि ये दोनों चीज़ें, गठबंधन सरकारें देश के लिए बुरी हैं, और दूसरा कि जब तक कोई नेता नहीं होगा हम आ, कैसे मान लें कि किसका कोई विकल्प है। देखिए, विकल्प अपने आप, नेतृत्व तो अपने आप उभर जाता है। कई बार एक ज़माना था जब देश में आ, ऐसा लगता था कि Congress के नेताओं के सामने कोई नहीं है, लोग उभर कर आ गए सामने। आप देखिए, जिस समय Congress में इंदिरा गांधी जी इमरजेंसी लगाई थी, हम लोग छात्र थे उन दिनों, उनके सामने कोई नहीं लगता था, कोई लगता ही नहीं था कोई आ सकता है। लेकिन आंदोलनों की आ, की ज़मीन पे अनेक नेता पैदा हुए और जिन्होंने बहुत ही बेहतर नेतृत्व प्रदान किया। उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है, मैं समझता हूँ कि एजेंडा क्या होना चाहिए, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कैसा होना चाहिए Opposition का, किन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जाना चाहिए, सरकार बनने पर क्या-क्या वो करेंगे, ये वायदे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं इससे कि कौन उनका नेता बनेगा। नेता एक कमेटी बन जाएगी, एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बन जाए, उनमें से जिसकी सीटें ज़्यादा होंगी, जिस पर ज़्यादा विश्वास करेंगे लोग, ज़्यादा भरोसा करेंगे, वो नेता बन जाएगा। इसमें क्या है? तो मुझे लगता है कि मीडिया का एक खास वेस्टेड इंटरेस्ट है जिसकी तहत ये चीज़ें प्रोपगेट की गई हैं। दुनिया में बेहतरीन सरकारें इस समय गठबंधन की कई देशों में चल रही हैं, खासकर मैं डेमोक्रेसीज की बात करता हूँ। आप देखिए, हाल के यूरोप के कई देशों में चुनाव हुए और वहाँ पता चला कि पहले से जो सरकार चली आ रही थी उनको बहुमत से कम वोट मिला, लेकिन उन्होंने अपने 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 दूसरे दलों से सपोर्ट करके, सपोर्ट लेकर के सरकार चलाया और बेहतर ढंग से परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये बिल्कुल गलत नज़ीर है।
एक और चीज़ इसी सवाल से जुड़ा हुआ कि जो 2014 में जो मोदी फिनोमिना उभर कर आया था कि मोदी मोदी मोदी, और हर जगह भारत हो या वो विदेशों में जब जाते हैं तो वहाँ भी सब जगह सिर्फ मोदी और मोदी। तो क्या लग रहा है कि इन चुनाव नतीजों के बाद वो मोदी से जो मोहभंग लग रहा है जनता में हुआ है थोड़ा सा?
देखिए, एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं मैं, मैं भी ये सोचता था कि नरेंद्र मोदी जी आए हैं केंद्र में और उन्होंने वो गुजरात की सारी अपनी जो कमियां थीं, अपनी विफलताएं थीं और अपने कुछ ऐसे काम थे जिनकी वजह से वो पूरी दुनिया में विवादास्पद हुए थे, उनसे निजात पाएंगे और बेहतर परफॉर्म करेंगे क्योंकि मैंडेट उनको मिला है। और हमने डेमोक्रेसी में देखा है दुनिया में कि बहुत सारे लोग अपने अपने चीज़ों से सीखते हैं, अपनी गलतियों से। लेकिन मुझे लगता है कि उन्होंने कुछ भी अपने को बदला नहीं और उनकी जो सरकार है, उनके नेतृत्व में चल रही सरकार है, वो आ, उसने एजेंडा बना लिया कि हम संविधान से नहीं चलेंगे, संविधान एक आड़ रहेगा केवल कि हम संविधान अभी टिका हुआ है, अभी बचा हुआ है, लेकिन जो भी काम हुए हैं हाल के दिनों में, अनेक काम वो संविधान से इतर हुए हैं। ऐसा लगता है कि इन, इस सरकार के दिमाग में एक दूसरा संविधान है कहीं ना कहीं, और इनको ये लगता है कि अगर हमको फिर से प्रचंड बहुमत मिल जाता है तो हम अपना वो एजेंडा लागू करेंगे जो हम दरअसल चाहते हैं। तो ये एक बहुत ख़तरनाक स्थिति है। संवैधानिक लोकतंत्र वाकई खतरे में है। ये ये कोई ये कोई एक महज एक सेंटेंस नहीं है, एक वाक्य नहीं है कि लोग कह दे रहे हैं Opposition के लोग। आप देखिए, आप, आ, आ, आप यूनिवर्सिटीज़ का हाल देख लीजिए, आप किस तरह से पाठ्यक्रम पर पाठ्यक्रम बदले जा रहे हैं। आप देख लीजिए इतिहास की किताबों में किस तरह से चीज़ें इंट्रोड्यूस की जा रही हैं। आप ये देख लीजिए कि उपासना जो है, हमने अपने संविधान में आज़ादी दी है कि हर धार्मिक पहचान या जो धर्म को मानने वाले लोग हैं, उपासना की स्वतंत्रता है। लेकिन क्या नमाज पढ़ने पर पाबंदी लगा रहे हैं लोग? हम किसी एक व्यक्ति के बारे में नहीं कह रहे, एक कम्युनिटी के बारे में नहीं कह रहे, मैं कह रहा हूं कि आप सभी जगहों पर आप देख लीजिए जिस तरह का हाल है, ट्राइबल्स के साथ क्या हाल है, खासकर वे जो क्रिश्चियनिटी को स्वीकार करते हैं या क्रिश्चियनिटी में जिनका यकीन है उनके साथ क्या हो रहा है। तो ये देश का एक बहुत बड़ा राजनीतिक संकट है कि अपार बहुमत से पाई हुई सरकार ये नहीं समझ पा रही है कि जो जनादेश उसको मिला इसी संविधान के तहत गवर्नेंस का मिला। आप जनादेश की व्याख्या बिल्कुल अलग उलट करके कर रहे हैं, आप अपने मन से चीज़ों को चला रहे हैं। जो संवैधानिक जो स्ट्रक्चर हमारा है डेमोक्रेसी का, उससे उसको आप वायलेट कर रहे हैं, उसको आप उससे बाहर आप जा रहे हैं। अगर आप संविधान बदलना चाहते हैं तो ये महज एक जनादेश से संभव नहीं है। उसके लिए आपको संविधान सभा या तो बुलानी पड़ेगी, आपको तमाम लोगों के आ, को विश्वास में लेना पड़ेगा। तो ये बड़ा संकट है इस देश में, जिस पर हमें लगता है कि मोदी जी की सरकार बुरी तरह बेनकाब हुई है। एक निरंकुशता जो है सरकार के आचरण में, उसका पर्दाफाश हुआ है। और जन ये ये Opposition पार्टीज़ का जो रोल है इस बाई इलेक्शंस में जो दिखाई दे रहा है, उससे ज़्यादा मुझे लगता है अवाम ने इसको जवाब दिया है। ये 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 जनता ने चुनाव को आ, मुझे लगता है लड़ा है, आ, क्योंकि Opposition उतना स्ट्रांग तो कई जगह नहीं दिख रहा था, आपस में लड़ रहे थे लोग कई जगह। कुछ जगह जैसे आप कर, कैराना में कह सकती हैं कि कैराना में यूनिटी थी, कई जगह नहीं भी थी, लेकिन फिर भी बेहतर परफॉर्म किया है। जो कि हाट बिहार की एक विधानसभा सीट है जहां का रिजल्ट आया है। नीतीश कुमार जी और बीजेपी दोनों ने साझा उम्मीदवार दिया था और उसको जो वोट मिले हैं वो आरजेडी की जो मार्जिन है जीत की उससे भी कम मिले हैं। तो ये बताता है कि जहां आपकी गवर्नमेंट है वहां भी ये स्थिति है, गवर्नमेंट मशीनरी का आपने दुरुपयोग किया होगा तब भी ये स्थिति है।
आपने जनता के, आपने बोला कि ये जवाब दरअसल आवाम का जवाब है, तो इसी से जुड़ा एक सवाल ये भी है कि आ, हम देख रहे हैं पिछले तीन चार साल से आ, हमारे देश के किसान बेहद रोष में हैं और वो सड़कों पर उतर रहे हैं। कृषि का जो एक संकट है वो काफ़ी समय से चलता आ रहा है, वो सरकारी नीतियाँ चाहे ये हों या पुरानी सरकारें हों उनकी वजह से, और बहुत सा और कारण है। लेकिन जो सड़कों पर उतर रहे हैं किसान और जिस तादाद में उतर रहे हैं और उन प्रदर्शनों की जो फ्रीक्वेंसी भी है काफ़ी अब बढ़ रही है, तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो देश का किसान है, जो दरअसल देश देश की रीढ़ है, वो अब उस वो अब बीजेपी के साथ नहीं दिखाई दे रहा?
देखिए, व्यापक तौर पे अगर देखा जाए तो भारत में किसान जो समाज है, किसान समुदाय, वो बीजेपी के साथ रहा भी नहीं है। हालांकि उन्होंने किसान संगठन भी बना रखा है अपने लिए, भारतीय कृषक संघ, लेकिन किसान आम तौर पे भारतीय जनता पार्टी का कभी पारंपरिक वोटर नहीं रहा है या समर्थक नहीं रहा है। जो इनके पारंपरिक वोटर और समर्थक रहे हैं उनमें भी नोटबंदी ने और जीएसटी ने एक बड़ा बड़ा विभाजन पैदा किया है और बड़ा डिस्कंटेंट पैदा किया है। व्यवसायी समाज जो माना जाता रहा है कि इनके इनका पारंपरिक वोटर है। इसके अलावा हिंदी क्षेत्रों में, खासकर हिंदी क्षेत्रों में जो अपर कास्ट है उसका एक बड़ा हिस्सा इनके साथ गया है। Congress के जो सामाजिक आधार एक समय गिना जाता था तो वो वर्ग उनके साथ गया है बीजेपी के साथ। उन वर्गों में भी गहरी निराशा है। ये बताता है कि किस तरह से, जैसे अभी you know इस चुनाव से जस्ट पहले बिहार के जहानाबाद वगैरह इलाके में भी बाई इलेक्शंस हुए थे, वहाँ भी बीजेपी के कैंडिडेट्स हार गए, जेडीयू के कैंडिडेट्स हार गए। तो जबकि वहाँ पे अपर कास्ट के भी वोट जो हैं काफ़ी उनका उन, वो एक महत्वपूर्ण फैक्टर थे, लेकिन वहाँ भी विभाजन दिखा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि हर वर्ग में जो बीजेपी के साथ गया था 2014 में, वो बुरी तरह नाराज़ है। वो कई बार ये ज़रूर देखता है कि हमारे पास विकल्प क्या है, ये बात सही है, वो विकल्प देखता है, लेकिन स्थानीय स्तर पर जब भी विकल्प दिख जाता है बेहतर, वो उनके साथ चला जाता है। तो मुझे लगता है कि एक आज ज़रूरत इस बात की है कि किसानों का जो जनाक्रोश है, आप जो कह रही हैं किसानों में जो आक्रोश, सिर्फ एक एक प्रदेश में नहीं है, महाराष्ट्र में नहीं है, मध्य प्रदेश आप देख लीजिए स्थिति बेहद डमाडोल है, छत्तीसगढ़ में बेहद डमाडोल है। ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है जो इस वक्त नहीं दिखता कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई एक कोऑर्डिनेशन हो, एक कोऑर्डिनेट, एक कोऑर्डिनेशन का एक केंद्र हो जो इन तमाम तबकों को इकट्ठा कर दे। जैसे 89 में हमने देखा था, 88, 89 में कि बीपी सिंह ने कम से कम पूरे नॉर्थ इंडिया में लोगों को गुलबंद करने में वो उतर गए थे मैदान में। ठीक उसी तरह से मैं एक नाम लिया केवल, बहुत सारे लोग हो सकते हैं कि एक इस तरह का, जैसे एक ज़माने में आप देखें कि Opposition की जो यूनिटी थी उसमें Left की बड़ी भूमिका थी। Left भले ही Congress की तरह आ, संख्या के हिसाब से बड़ी पार्टी उस समय भी नहीं था, लेकिन Left की जो ताकत थी, आइडियोलॉजिकल बौद्धिक ताकत, वो बहुत महत्वपूर्ण थी और उसमें Left ने एक सीमेंटिंग फोर्स का काम किया तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के बीच, खासकर जो मध्य मध्यवर्ती पार्टियां थीं, नॉन बीजेपी नॉन Congress, उनमें एक सीमेंटिंग फोर्स का काम किया। और उस समय सीपीआईएम के जो जनरल सेक्रेटरी थे हरकिशन सिंह सुरजीत, उस दौर को हमने देखा है, वो एक उस सीमेंटिंग फोर्स में भी एक न्यूक्लियस की तरह वो उन्होंने काम किया। आज ज़रूरत इस बात की है कि उस प्रक्रिया को फिर से रिवाइव किया जाए और Left एक महत्वपूर्ण भूमिका अपनी अदा करे। भले ही उसकी शक्ति उस ज़माने से कम हुई है अगर स्टेट्स के हिसाब से देखा जाए, लेकिन वो एक महत्वपूर्ण मुझे रोल लगता है जो सेकुलर, कंसिस्टेंट सेकुलर और Left फोर्सेज हैं उनका। और दूसरा जो मैं इस अवसर पर कहना चाहता हूँ कि देखिए, खासकर छात्र युवाओं में जिस तरह से आज नाराज़गी है इस सरकार को लेकर, और अध्यापकों में, बैंक एम्प्लॉइज़ में, हर क्षेत्र में नाराज़गी है, इसको मुझे लगता है एक सांगठनिक और एक कलेक्टिव, एक सामूहिक स्वर देने के लिए बड़े पैमाने पर आंदोलनों की ज़रूरत है।
तो आखिरी सवाल यही कि ये जो जनादेश जो आज आया है, इससे सत्तारूढ़ पार्टी Congress, हाँ Congress भी, और Congress के अलावा जो और विपक्षी दल हैं, और प्लस वो लोग जो गैर मतलब बीजेपी विरोधी हैं, उनके मनोबल पे क्या असर पड़ेगा 2019, क्योंकि बहुत करीब आ चुका है।
बहुत करीब है। और ये देखिए, मैं समझता हूँ कि इन इलेक्शंस में जैसा मैंने कहा कि विपक्ष से ज़्यादा जनता ने आ, आ, अपने विपक्षी उम्मीदवारों को जिताया है। विपक्ष ने जितनी मेहनत की उससे मुझे लगता है जनता का जो की जो पहल थी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों को हराने की, वो ज़्यादा सिग्निफिकेंट मुझे दिखती है। आप जहाँ भी जाइए वहाँ आपको ये नज़र आया।
तो मुझे लगता है कि विपक्ष पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी जनता ने डाली है, क्योंकि सत्ता जो आज की है वो उसकी निरंकुशता से, उसकी तानाशाही से, उसके एक तरफा फैसले लेने की प्रवृत्ति से, उसके अहंकार से लोगों में हाहाकार मचा हुआ है और लोग चाहते हैं कि उससे उसको मुक्ति मिले। अगर Opposition इसके लिए नहीं इकट्ठा होता तो मैं समझता हूं कि जनता को निराश करेगा। तो आ, मैं समझता हूं कि इस जनादेश का दूसरा ये बहुत महत्वपूर्ण पहलू है कि जनता ने विपक्ष को आ, ये जिम्मेदारी दी है कि आप न केवल एक होइए बल्कि एक ठोस एजेंडे के साथ, एक एक निर्धारित कार्यक्रम के हिसाब से आप एक होइए कि आप हमारे लिए क्या करेंगे। और मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर Opposition जनता की इस अपेक्षा को, जनता के इस आकांक्षा को अगर नज़रअंदाज करता है तो लोग ऐसे नेताओं को भी छोड़ देंगे और अपने से इनिशिएटिव लेंगे और अल्टरनेटिव बिल्ड करेंगे, क्योंकि बीजेपी से जो गहरी नाराज़गी जनता की है उसका, उसकी अभिव्यक्ति अगले 2019 के चुनाव में ज़रूर होनी चाहिए, ये मुझे लगता है। और तीसरी बात जो इस चुनाव से मुझे दिखती है कि बहुत सारे लोग ईवीएम्स को लेकर सवाल उठाते रहे हैं। आज बहुत सारे लोग कहते हैं कि साहब By-elections में इतनी शानदार विपक्ष की जीत हुई है तो अब तो ईवीएम का सवाल भूल भूल जाना चाहिए। देखिए, ईवीएम को लेकर मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मेरे पास कोई साइंटिफिक या प्रौद्योगिक तकनीकी मेरे पास कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग सवाल उठा रहे हैं ईवीएम्स को लेकर। अभी कैराना में ही इलेक्शंस के दौरान हमने देखा पोलिंग के दिन की आ, लोगों ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने भी मान लिया कि आ, हमारी ईवीएम्स को लू लग गया, गर्मी लग गई। अब सवाल यह है कि जब गर्मी अगर लग गई, पिछला चुनाव भी गर्मी में ही हुआ था 2014 का, उस वक्त तो लू नहीं लगी ईवीएम्स को। इतनी भारी संख्या में ईवीएम्स का बीमार होना ये बताता है कि कहीं ना कहीं पूरे ईवीएम के सिस्टम में बीमारी घुस गई है जो पहले नहीं थी, ये इधर आई है। तो हमारे देश की जनता के एक हिस्से में अगर अविश्वास है तो मुझे लगता है कि उसका विकल्प खोजा जाना चाहिए, क्योंकि वीवीपैट के बाद भी चीज़ें अभी भी कई हलकों में अविश्वसनीय सी हैं, एक रहस्य की तरह है। इस पर विचार होना चाहिए। हम आ, आ, मेरा ये मानना है कि जो इसके एक्सपर्ट हैं उनको पॉलिटिकल पार्टीज़ को उनसे कोऑर्डिनेट करना चाहिए, ताकि हमेशा हमेशा के लिए जनता के बीच जो एक आ, मतदान की प्रक्रिया में जो गहरा एक भरोसा होना चाहिए उसको पुख्ता किया जा सके। विकल्प जरूर इसके बारे में खोजा जाना चाहिए, सोचा जाना चाहिए।
हमारे साथ इस मुद्दे पर बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।